हेलो एवरीवन, मैं बिपांशी गोस्वामी। आज का डेट है 6 June 2020। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो आज के Current Affairs है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। और हमारा जो Study Rise का जो वेबसाइट जो है उसको हाल ही में लॉन्च किया गया है, जिसमें आपको 2020 के जो Current Affairs है मार्च, अप्रैल और मई के, उसके कंपाइलेशंस मिल जाएंगे। और यहाँ जो है, अ, जो कि आपको धीरे-धीरे जो है हमारे जो चैनल में अपलोड किया जाता है कोई भी वीडियोस या इन्फॉर्मेशन, उसके सभी के कंपाइलेशंस मिलना शुरू हो जाएगा। और इसका लिंक मैंने नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो इसको चेक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और अगर ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद भी सकते हैं, क्योंकि इसमें अभी सेल चल रही है और बहुत ही कम रेट में ये आपको उपलब्ध होगा, तो प्लीज़ इसको चेक करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के डिस्कशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आज का पहला जो टॉपिक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है अभी ये घोषणा किया है कि वो अभी नेक्स्ट, अ, एक साल के लिए जो है कोई भी स्कीम को, न्यू स्कीम को जो है मतलब अप्रूवल नहीं देंगे। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो 5 June 2020 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है घोषणा किया है कि 31 मार्च 2021 तक जो है अभी कोई भी न्यू स्कीम्स को अप्रूवल नहीं देंगे। और तब तक के लिए जो है ये जो स्कीम्स जो है अभी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना और आत्मनिर्भर भारत अभियान, इन सभी के अंडर जो स्कीम्स जो है इन सभी को इम्प्लीमेंट करेंगे। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है अभी उन स्कीम्स को वो इम्प्लीमेंट करेंगे जो कि, अ, आत्मनिर्भर भारत अभियान और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंडर ही केवल मतलब अनाउंस किया गया है। और सभी जो all the other ministries have been asked to stop sending request for new scheme. तो कोई भी मतलब न्यू जो स्कीम है उसके लिए जो रिक्वेस्ट है उसको उसके सेंडिंग को स्टॉप करने के लिए कहा है, अ, सभी मिनिस्ट्रीज को। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है इंडिया ने जो है अभी ये संकल्प लिया है कि जो कि इंटरनेशनल वैक्सीन अलायंस गावी है उसको 15 मिलियन यूएस डॉलर डोनेट करेंगे, ये संकल्प लिया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने अभी ये संकल्प लिया है कि वैक्सीन्स एंड इम्यूनाइजेशन गावी के लिए जो है ग्लोबल अलायंस को 15 मिलियन यूएस डॉलर, अ, डोनेट करेंगे, ये उन्होंने संकल्प लिया है। और उन्होंने ये जो अनाउंसमेंट जो है 4 June 2020 को यूनाइटेड किंगडम के द्वारा होस्ट किया गया ग्लोबल वैक्सीन सबमिट के दौरान किया। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
The next जो टॉपिक है वो है रिजर्व बैंक जो है वो अभी डिजिटल पेमेंट्स इंफ्रा फंड को आ, उनका उसका गठन कर रहे हैं 500 करोड़ रुपीस का। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये घोषणा किया है फिफ्थ June को कि 500 करोड़ रुपीस का एक जो मतलब पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है उसका गठन करेंगे, गठन कर रहे हैं। और ये जो फंड जो है वो अभी जो कि भारत के जो रूरल डिस्ट्रिक्ट्स है और नॉर्थ ईस्ट में जो है डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम के डेवलपमेंट को सपोर्ट और इम्प्रूव करेगी ये फंड। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है इंडिया ने जो है ये घोषणा किया है अपना जो प्रायोरिटीज जो है यूएनएससी के लिए, ये इसके बारे में घोषणा किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। इंडिया जो है, भारत जो है, भारत से अभी एट टर्म के लिए जो है यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के एक मेंबर के तौर पे चुना जाने का मतलब उम्मीद किया जा रहा है। और इस इलेक्टेड सीट को सिक्योर करने के लिए भारत ने जो है अभी एक जो ब्रोशर जो है that list the priorities of India at the UNSC उसको लॉन्च किया है। और ब्रोशर जो है उसको अभी external affairs minister S Jaishankar के द्वारा रिलीज़ किया गया। और ये जो ब्रोशर जो है इसमें अभी फाइव की प्रायोरिटीज़ को मतलब इसमें निर्धारित किया गया है। वो है new opportunities for progress, reforming the multilateral system, effective response to international terrorism, comprehensive approach to international space, sorry, international peace and promoting technologies with human touch. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है Jio मुडा Mubadala deal for 1.8% stake in Jio platforms. तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अबू धाबी बेस्ड जो एक जो फर्म जो है मुबाडाला, उन्होंने अभी जियो रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म्स में one point eight five percent stake को हासिल करने के लिए कंपनी में बहुत मतलब हाल ही में इन्वेस्ट किया है कंपनी में। और इस डील के अंडर जो है मुबाडाला ने जो है अभी Jio Jio platforms, the telecom branch of Mukesh Ambani led Reliance Industries Limited R I L R I L में जो है अभी nine thousand ninety three point six zero crore rupees invest करेंगे। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो ऑस्ट्रेलिया ने जो है अभी हाल ही में इंडिया के एनएसजी मेंबरशिप के लिए अपना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो फोर्थ June 2020 को, फोर्थ June को ऑस्ट्रेलिया ने जो है अपना जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप्स एनएसजी के लिए जो इंडिया का जो मेंबरशिप जो है उसके लिए अपना जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो दिखाया है। और इसने जो है अभी जो मतलब एक जो reform United Nation Security Council UNSC में जो परमानेंट सीट के लिए इंडिया के कैंडिडेसी को उसका पीठ थपथपाया है। और ऑस्ट्रेलिया ने जो है अभी अपना जो सपोर्ट जो है यूएनएससी के परमानेंट मेंबरशिप के लिए for the term of 2021 to 22 उसके इंडिया के जो कैंडिडेसी है उसके लिए अपना सपोर्ट दोहराया है। और इंडिया ने जो है पहले ही मतलब भारत ने जो है पहले 2016 के मई में अपने एनएसजी मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया था फॉर्मली तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। The next जो टॉपिक है वो है line of actual control ITBP ने जो है अभी ट्विन कमांड्स को सैंक्शन दिया है तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो फिफ्थ June 2020 को इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस ने गुवाहाटी और चंडीगढ़ में जो है ट्विन कमांड्स को लॉन्च किया है to supervise its deployment of troops along the line of actual control LAC और जो कि रिसेंट जो स्टैंड ऑफ़ जो है इंडिया और चाइना के बीच में, भारत और चाइना के बीच में जो लद्दाख के रीजन्स में जो रिसेंट स्टैंड ऑफ़ है और जो कि बाकी जो पार्ट्स जो है एलएसी के वो भी मेन रीज़न है फॉर द इनिशिएशन कमांड्स और वेस्टर्न रीजन्स जो है एलएसी के उसको अभी from the Chandigarh headquarters and the eastern from Guwahati वहाँ से प्रशासित किया जाएगा। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वह है कैंपेन जो है अभी on prevention of human and animal mortality on highways उसको लॉन्च किया गया है हाल ही में तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। उसके ऊपर ये जो कैंपेन है उसको लॉन्च किया गया है। तो फिफ्थ June 2020 को Indian minister of road transport and highways Shri Nitin Gadkari ने जो है अभी जो कि United Nations Development Programme campaign जो है जिसको prevention of human and animal mortality on highways कहा जाता है उसको लॉन्च किया है। और इंडिया जो है इंडिया भी हर साल फाइव लैक्स रोड जो एक्सीडेंट्स है उसका विटनेस करती है मतलब उसका विटनेस है। और आउट ऑफ़ this 1.5 lakhs जो है उन्होंने वो लोग अपने जीवन खो देते हैं, अपना ज़िंदगी खो देते हैं। और ये जो कैंपेन जो है उसको अभी इन एक्सीडेंट रेट्स को कम करने के लिए लॉन्च किया गया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है अटल इनोवेशन मिशन इंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करने के लिए। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो फिफ्थ June 2020 को Council of Scientific and Industrial Research CSIR और अटल इनोवेशन मिशन जो है वो एक साथ आया है ताकि जो अभी म्यूचुअल इंटरेस्ट के एरियाज़ में जो इंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन है उसके कल्चर को प्रमोट करने के लिए। और सी एस I R incubators जो है वो अभी अटल इनोवेटिव मिशन के अंडर काम करेंगे to support world class startups in this new project. तो इस न्यू प्रोजेक्ट में जो है वर्ल्ड क्लास स्टार्टअप्स को सपोर्ट करने के लिए अटल मोटिव अटल इनोवेटिव मिशन के अंडर C S I R incubators काम करेंगे। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वह है महाराष्ट्र सीएम ने जो है अभी जो कि रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो है, जो कि मतलब अभी निसर्ग जो साइक्लोन आया था उसी के वजह से बहुत ज़्यादातर से मतलब ये मतलब उसका नुकसान हुआ है इस स्टेट, इस जगह में। तो इसी के वजह से उस उसमें हेल्प करने के लिए 100 करोड़ रुपीस का एक जो फंड है उसके बारे में घोषणा किया है महाराष्ट्र के सीएम ने। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो महाराष्ट्र चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे ने जो है 5 June को ये घोषणा किया है। अभी रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट जो है जहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब साइक्लोन निसर्गा की वजह से इफेक्ट हुआ है, तो वहाँ के लिए जो है 100 करोड़ रुपीस का एक जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है उसके बारे में घोषणा किया है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। देन नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है हैश आई कमिट इनिशिएटिव जो है उसको पावर मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है हाल में। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। 5 June 2020 को मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने जो है अभी हैश आई कमिट इनिशिएटिव को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के ओकेजन पर लॉन्च किया है। और ये जो इनिशिएटिव जो है उसको अभी जो कि फ्यूचर में जो एफिशिएंट रिन्यूएबल पावर और रेजिलिएंट एनर्जी सिस्टम है उसको उसके प्रोवाइडिंग को कंटिन्यू करने के लिए स्टेक होल्डर्स को एनकरेज करने के लिए इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया था। और इनिशिएटिव जो है उसको अब energy efficiency services limited F E F F S L के द्वारा संचालन किया गया है, किया जाता है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। द नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है 6 June, जिसको रशियन लैंग्वेज डे के तौर पे मनाया जाता है हर साल। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो हर साल जो है 6 June को यूनाइटेड नेशंस जो है वो रशियन लैंग्वेज डे को सेलिब्रेट करते हैं। और इस डे को जो है अभी 2010 में यूनेस्को के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। और रशियन लैंग्वेज डे जो है वो अभी अलेक्जेंडर पुश्किन के बर्थ डे को सेलिब्रेट करने के लिए इसको मनाया जाता है, रशियन लैंग्वेज डे को। और ये एक रशियन पोएट थे और उनको जो है अभी रशियन लिटरेचर के, मॉडर्न रशियन लिटरेचर के फादर के तौर, तौर पे उनको माना जाता है अलेक्जेंडर पुश्किन को। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है। सोमवार को हम फिर मिलते हैं नए Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल है उसको देखते रहिएगा, Like Share Subscribe करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए। और जो हमारे जो मतलब संडे को जो वीडियोस जो आते हैं साप्ताहिक या नॉर्थ ईस्ट Current Affairs और बाकी जो सब आते हैं तो उसको भी देखना मत भूलिएगा। और प्लीज़ आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें करते रहिएगा। और हमारी जो वेबसाइट है उसको भी चेक करना प्लीज़ मत भूलिएगा। और कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। So please keep watching our videos, like share and subscribe. Take care, जय हिंद।